अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. बहुत सारे पौधे हैं जिनको कि हम डिवाइड कर सकते हैं। डिवाइड हमें कैसे करना है, बहुत सारे तरीके हैं जिनमें से एक तो हम उनको कटिंग लगा के डिवाइड कर सकते हैं, यानी कि एक पौधे से बहुत ढेर सारे बना सकते हैं। दूसरा हम उनको रूट जो होती है उनकी जड़ें, वहाँ से हम उनको तकसीम करके काफ़ी सारे पौधे बना सकते हैं। आज की वीडियो में आपके साथ मैं कटिंग वाला तरीका शेयर करूँगी कि किन किन पौधों की कटिंग लगा के आप उनको एक से दो, दो से चार जितने चाहें आप उसके पौधे बना सकते हो। तो फ्लावरिंग प्लांट तो हम ग्रो करते ही हैं, लेकिन जो परमानेंट है वो बहुत ही खूबसूरत लगते हैं और बहुत जल्दी डिवाइड हो जाते हैं, तो इसलिए कटिंग ज़रूर लगाते रहा करें। जनवरी के मंथ में भी आप बहुत ढेर सारी कटिंग लगा सकते हैं। कलांचो का पौधा है, इसमें आपको वेरीगेटेड भी मिल जाएगा, हाइब्रिड भी मिल जाएगा और ये देसी वाला है। मेरे पास दो से तीन वैरायटी हैं, मैंने इनको कटिंग से ही ग्रो किया है, तो अभी भी आपको इनकी कटिंग मिलती है, तो आप कहीं से भी इनकी कटिंग ले आएँ और उससे आप इनके ढेर सारे पौधे जो हैं वो बना सकते हैं। मैंने काफ़ी सारी वीडियोस में इसकी कटिंग लगाना भी शेयर की है। जितने पॉट आपको मेरे पास यहाँ दिख रहे हैं सभी पौधे मैंने कटिंग से तैयार किए हैं। मेरे पास ये एक ही कटिंग थी जिससे कि मेरे पास अब आठ से दस उसके बहुत ही खूबसूरत से पौधे तैयार हैं जो कि अब फ्लावरिंग भी करने वाले हैं। यहाँ भी मैंने कुछ मज़ीद cuttings लगाई थी, तो जिस भी मौसम में लगाना चाहें इसकी कटिंग बहुत आराम से लग जाती है, ना कि ठंड ना ही गर्मी इस पर असरअंदाज नहीं होती बहुत ज़्यादा। यहाँ भी मैंने ये देखें बहुत छोटी सी इसकी टाइनी सी cuttings लगाई थी जो कि लग गई हैं। इसको सिर्फ वन वीक चाहिए, उसमें इसकी रूट्स आ जाती हैं। किसी भी मट्टी में लगा दें, बहुत आसानी से ये आपके पास चलता रहेगा। तो आपको कहीं से मिलता है आप ज़रूर इसको अपने गार्डन में ऐड कीजिएगा। सेकंड प्लांट जो है वो मेरे पास, इसको हमें सेव करना ज़रूरी है क्योंकि आगे विंटर में जब बारिशें होंगी तो ये पौधा ख़राब होने लग जाता है। और ये है बहुत ही नाजुक सा खूबसूरत सा प्लांट ट्रेल करने वाला हमारे पास बेबी सनरोज़ का। तो इसके जो पत्ते हैं वो उनमें पानी भरा रहता है और ये बहुत जल्दी ख़राब भी होने लग जाता है, इसलिए इसकी कटिंग तो आप लगाते रहा करें। इस पौधे को अगर आपको अपने गार्डन में ज़िंदा रखना है तो इसकी जितनी हो सके कटिंग पे कटिंग लगाते जाएं। इसको हर मौसम में आप लगा सकते हो। सिंपल गार्डन सोइल में आपने लगाना है। इस पे मैंने एक वीडियो भी शायद शेयर किया था जिसमें मैंने इसकी cuttings लगाई थी, क्योंकि बारिशों में जब इनको बहुत ज़्यादा पानी मिलता है या कोहरा मिलता है, जैसे कि आजकल कितनी ठंड है, ये ख़राब होने लग जाता है, तो इसलिए आप इसकी कटिंग लगाएं। कटिंग हमेशा आपने तीन से चार इंच की लेनी है, उससे बड़ी कटिंग नहीं लेनी।
मैंने काफ़ी सारी इसकी cuttings लगाई हैं ताकि आने वाले मौसम में मेरे पास ये पौधा जो है वो काफ़ी सारे पॉट्स में रेडी हो, ये ना हो कि बारिशों में ये मर जाए, इसलिए आपने जो है वो इसको ज़रूर अपने पास कंटिन्यू करना है। उसके बाद हमारे पास जो पौधा है वो रोइयो का है। तो रोइयो के ये मैंने बेबी बल्ब्स ही रखे थे या उसके बेबी प्लांट कह लें, जो इसके मदर प्लांट थे वो मैं, मैंने किसी को दे दिए थे तो मैंने इनको रख लिया था क्योंकि ये ऐसा पौधा है ये काफ़ी डिवाइड होता रहता है, इसमें इतने सारे बेबीज़ निकलते रहते हैं तो आप इसको बहुत आराम से डिवाइड कर सकते हैं। साइड में देखें इसके अगर आपको कुछ नज़र आते हैं इस तरह से पब्स, उनको निकाल के आप मट्टी में रख दें, इसमें भी रूट आ जाएंगी। लेकिन इसमें आप जब पॉट की मट्टी को बाहर निकालेंगे तो उसमें काफ़ी सारे पौधे होंगे, उनको आप जड़ों समेत ही लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ देखें मेरे पास है कोलियस का प्लांट। तो कोलियस अभी तक तो को, आ, ऐसे ही विंटर में मेरे पास छत पे पड़ा है, काफ़ी सारे इसके पत्ते गिरना शुरू हो चुके हैं। तो इससे पहले कि ये पौधा हमारे पास ख़त्म हो जाए, आपने इसकी ढेर सारी cuttings लगा लेनी है। कटिंग लगा के आपने शेड में रखनी है, कभी भी आपने ओपन में नहीं रखनी क्योंकि रात में बहुत ठंडक हो जाती है और पौधे जो हैं वो कटिंग बिल्कुल नहीं लगेगी। इसलिए आपने इनको जितना हो सके या तो पॉली बैग से किसी पॉली हाउस से कवर कर दें या फिर इनको शेड में रखें जहाँ पे कोहरा नहीं गिरता। इंडोर भी आप इनको रख सकते हो। इनको कटिंग लगा के ज़रूर सेव करें ताकि आने वाले सीज़न में ये आपके पास चलते रहें। इसी तरह यहाँ पे चाइनीज़ वॉयलेट का प्लांट है, ये सिंपल वाली वैरायटी है मेरे पास। एक इसमें हाइब्रिड भी आती है जिसमें आपको पत्ते थोड़े से जो है ना वो वाइटिश टोन में दिखेंगे। ये बहुत खूबसूरत फ्लावर्स देती है। अभी विंटर में इसने काफ़ी फ्लावरिंग की है। अभी जो है ये टोटली डोरमेंसी में है, इसके सीड भी बनना शुरू हो चुके हैं, तो आप इसकी कटिंग भी आराम से लगा सकते हो। इस प्लांट की कटिंग लगाना भी बहुत इजी है। यहाँ पे मैंने कुछ cuttings ली हैं, आपको लगा के भी मैं दिखा देती हूँ। आपने सिंपल इसकी कटिंग लेनी है चार से पाँच इंच की और उसको मट्टी में लगा के आपने इसको पानी दे के और फिर शेड में रख देना है, कहीं भी बहुत इजीली लग जाएंगी। इसी तरह जेड प्लांट है जो कि permanentplants है और सालों साल ये चलता है। इसकी आप टोपियारी बना सकते हैं, बोनसाई बना सकते हैं, चाहे तो इसको वैसे ही ग्रो होने दें। इसको भी आप सेव करना चाहते हैं विंटर में तो इसकी cuttings लगाते रहें। मेरे सभी पौधे ऊपर धूप में, छाँव में, बारिश में छत पे ही रहते हैं, इनके ऊपर कोई शेड नहीं है। तो काफ़ी दफ़ा ऐसे रहता है कि हमारे कुछ पॉट ख़राब हो जाते हैं, तो वो फ़ायदा आपको कटिंग का तब होता है जब आपके पास इसकी ऑलरेडी cuttings मौजूद हों। अगर आपका एक पौधा मर भी जाए तो आप अपने पौधे को कंटिन्यू कटिंग से कर सकते हो।
यहाँ भी कुछ मैंने कलांचों की cuttings लगाई हैं जो कि बहुत अच्छे से ग्रो हो रही हैं। इसी तरह ये लालसा का प्लांट है, सॉरी नैंथ्रा का प्लांट है। इसके रेड पत्ते देखें कितने खूबसूरत हैं। तो इसने काफ़ी फ्लावरिंग भी की क्योंकि इसकी ये ग्रोथ का टाइम नहीं है। आगे इसका ग्रोथ का टाइम शुरू होने वाला है इंशाल्लाह February मार्च के बाद ये खूब सारी ग्रोथ करेगा। तो आपने इसकी ढेर सारी cuttings लगा लेनी है। इसकी कटिंग भी आपने तीन से चार इंच की लगानी है जो कि बहुत आराम से लग जाएगी। उसके अलावा बुविलियन जो है, टर्टल वाइन है, ये दो वैरायटीज़ हैं इसकी। इसकी भी आप cuttings लगा के अपने पास सेव कर लें तो ये बहुत अच्छे से आने वाले मौसम में आपके पास इसकी जो बास्केट्स हैं, गमले हैं, तैयार हो जाएंगे। अभी चूँकि बारिशें भी होंगी तो उसमें ये है कि ये पौधे ख़राब ना हो जाएं, तो फटाफट से आपने कटिंग नहीं लगाई हैं तो अब लगा लें और उनको अपने पास सेव कर लें। उसके अलावा आप वंडरिंग जू की लगा सकते हैं, इसमें काफ़ी सारी वैरायटीज़ होती हैं, जो आपको अवेलेबल हो आप उसकी कटिंग लगा लीजिए। मैं बहुत दफ़ा ट्राई करती हूँ लेकिन ये विन, आ, winter में तो चल जाता है, समर में मेरे पास ये ख़त्म हो जाता है, तो फिर से ऐड करती हूँ। अगर आपके पास इंडोर में जगह है तो इसे इंडोर में रखिएगा क्योंकि ये इंडोर में बहुत अच्छा ग्रो करता है।
इसके अलावा आप इसकी जो स्वीट पोटैटो वाइन है इसकी कटिंग लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत सा एक कलरफुल प्लांट है और आउटडोर प्लांट है। इसमें काफ़ी सारी वैरायटीज़ हैं, जिस वैरायटी की आपको कटिंग मिले ज़रूर अपने गार्डन में इसको ऐड कीजिएगा। काफ़ी खूबसूरत दिखते हैं इसके पत्ते भी और इसके ऊपर काफ़ी ढेर सारी फ्लावरिंग भी आती है। तो इसी तरह के कलरफुल से प्लांट आप ऐड कर सकते हैं कटिंग के थ्रू अपने गार्डन में, जिनको कि आप फ्री में ही ऐड कर सकते हैं। तो अभी अगर मिल जाए कटिंग ज़रूर लगाइएगा। ये लालसा का प्लांट है, हेज बनाने के लिए इसको काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। ये एक ही जगह पे काफ़ी सारा लगा हो लॉन्स में तो बहुत खूबसूरत लगता है। जब एक शेप में इसकी कटिंग हुई होती है तो देखने में भी कितना खूबसूरत लगता है। तो इन सभी पौधों को आप कटिंग से बहुत इजीली ग्रो कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे है पेंसिल कैक्टस, उसको भी आप कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और भी बहुत सारे प्लांट हैं, जैसे कि आपके पास स्नेक प्लांट है, उसकी कटिंग भी आप लगा सकते हैं। उसका एक लीफ लगा देंगे तो वो भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। कीप गार्डनिंग। अल्लाह हाफिज़।